हेलो व्यूअर्स, आज हम करेंगे प्रश्नावली 1.2 का प्रश्न नंबर छः कक्षा दसवीं का। और प्रश्न है, व्याख्या कीजिए कि सात गुणा ग्यारह गुणा तेरह धन तेरह और सात गुणा छः गुणा पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक धन पाँच भाज्य संख्याएं क्यों हैं। तो हमें ये बताना है कि यदि ये दो संख्याएं हैं और ये भाज्य संख्याएं क्यों हैं, तो ये हमें पता होना चाहिए कि भाज्य संख्याएं क्या होती है और अभाज्य संख्याएं क्या होती है। उसके बाद ही हम बता सकते हैं कि भाज्य संख्याएं क्यों हैं। तो सबसे पहले भाज्य और अभाज्य संख्याएं समझ लेते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि भाज्य संख्याएं क्या होती है। तो भाज्य संख्याएं वे संख्याएं होती है जिसमें स्वयं उन संख्या के अलावा और दूसरी संख्या का भी भाग चला जाता है। जैसे उदाहरण के लिए यदि पंद्रह है, ठीक है, पंद्रह है तो पंद्रह में पंद्रह के अलावा और दूसरी संख्याओं का भी भाग चला जाता है। जैसे हम इसका भाग लगा देते हैं, यहाँ पर पंद्रह है तो पंद्रह में किसका भाग जाएगा, इसमें दो का भाग नहीं जाता लेकिन तीन का भाग चला जाता, तीन पंजे पंद्रह हो जाएगा और पाँच एकम पाँच हो जाएगा। मतलब पंद्रह का पंद्रह किस किस से विभाजित हो जाएगा, तीन से विभाजित होगा पंद्रह, पाँच से विभाजित हो जाएगा और इसके अलावा पंद्रह स्वयं पंद्रह से भी विभाजित होगा और एक से भी विभाजित हो जाएगा। तो पंद्रह तीन से, पाँच से और पंद्रह से विभाजित हो रहा है, मतलब ये भाज्य संख्या है ये। लेकिन इसी प्रकार यदि अभाज्य संख्या को समझे, अभाज्य संख्या के उदाहरण के तौर पर यदि हम देखते हैं सात, तो सात में किस संख्या का भाग चला जाएगा, तो सात में दो का, तीन का, चार का, पाँच का किसी का भाग नहीं जाता है, सात में केवल सात का भाग जाएगा और एक इसके और एक का भाग तो हर संख्या में चला ही जाता है। तो भाज्य संख्याएं वे संख्याएं होती है जिनमें स्वयं और एक के अलावा और दूसरी संख्याओं का भी भाग चला जाता है, जबकि अभाज्य संख्याओं में स्वयं उस संख्या और एक के अलावा और किसी संख्या का भाग नहीं जाता है। तो हमने भाज्य और अभाज्य संख्याएं समझ ली है। और उदाहरण देख लेते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में यहाँ पर हम देख लेते हैं चार, तो चार भाज्य संख्या या अभाज्य संख्या है, तो चार में क्या केवल चार के अलावा और किसी का भाग नहीं जाता है, तो ऐसा नहीं है। चार में हम दो का भाग लगा सकते हैं, दो का पहाड़ा दो बार बोलेंगे तो चार, दो एकम दो, मतलब चार में दो का भाग चला जाता है, चार का भाग भी चला जाएगा और एक का भाग भी चला जाएगा। तो इसके जो भाज्य हैं उसमें है दो, चार और एक। उसी प्रकार यहाँ पर हम देख लेते हैं अभाज्य संख्याओं में पाँच है, तो पाँच में भी पाँच के अलावा और किसी संख्या का भाग नहीं जाता, तो अभाज्य संख्या है, इससे यह पाँच से विभाजित होगी और एक से विभाजित होगी। तो इस प्रकार यह अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्या वे संख्या है जिनमें स्वयं उस संख्या और एक के अलावा और किसी संख्या का भाग नहीं जाता है, जबकि भाज्य संख्याओं में स्वयं उस संख्या के अलावा और दूसरी संख्याओं का, मतलब इसके जो भाज भाजक होंगे वह दो से अधिक होंगे। एक तो वह संख्या होगी, एक एक होगा और उसके अलावा और दूसरी संख्याओं का भी इसमें भाग चला जाएगा।
तो इस प्रकार हमने भाज्य और अभाज्य अच्छे से समझ लिया। अब हम इस सवाल को हल कर लेंगे। हल करेंगे तो यहाँ पे जो संख्या दे रखी, व्याख्या कीजिए कि पहली जो संख्या ये दे रखी है और उसके बाद दूसरी संख्या ये दे रखी है, भाज्य संख्याएं क्यों हैं, तो हम इसको हल करेंगे। सर्वप्रथम संख्या, तो सर्वप्रथम जो प्रथम संख्या दे रखी है उसे ले लेते हैं हम, सात गुणा ग्यारह गुणा तेरह धन तेरह में इसको हल करेंगे हम। तो देखो यहाँ पे गुणा वाली जो संख्या है उसमें तेरह है और धन भी तेरह है, तो इसमें हम तेरह को कॉमन ले सकते हैं। तो हम यहाँ तेरह को कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ क्या बचा, सात गुणा ग्यारह गुणा यहाँ पे तेरह हमने कॉमन ले लिया तो यहाँ एक बचा है, धन यहाँ तेरह कॉमन ले लिया तो एक बचा है। तो अब देखो इस संख्या ये तेरह है, मतलब तेरह भी यहाँ गुणा में ही जाएगा, इन, इनके इसका गुणा इनमें भी होगा और इसमें भी होगा। तो यहाँ पे ये जो संख्या बनेगी इनका गुणा करके और तेरह जोड़ने के बाद जो संख्या बनेगी वह तेरह से विभाजित होगी और इस पूरी संख्या से तो विभाजित होगी सही और तेरह से भी विभाजित होगी, मतलब इसके जो भाज्य उसमें वह संख्या और तेरह दो शामिल है और एक तो है ही सही, इसलिए एक भाज्य संख्या होगी। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि संख्या सात गुणा ग्यारह गुणा तेरह धन तेरह स्वयं उस संख्या तथा तेरह से विभाजित होगी। ठीक है, इसके अलावा तेरह से भी विभाजित होगी, इसलिए यह एक भाज्य संख्या है, यह एक भाज्य संख्या है क्योंकि यह तेरह से तो विभाजित होगी और उस स्वयं संख्या से भी विभाजित होगी और एक से तो विभाजित होगी ही सही, इसलिए यह जो संख्या बनेगी यह एक भाज्य संख्या होगी। इसी प्रकार हम यहाँ पर लिखेंगे भाज्य संख्या होगी। इसी प्रकार अब दूसरी संख्या लेंगे, अब यहाँ पर हम लिखेंगे दूसरी संख्या। तो प्रश्न में जो दूसरी संख्या दे रखी है वह है सात गुणा छः गुणा पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक धन पाँच। तो यहाँ पे भी हम देखते हैं धन पाँच है और यहाँ गुणा में भी पाँच है, तो यहाँ पाँच को कॉमन ले सकते हैं हम। तो पाँच कॉमन ले लिया तो क्या बचा, सात गुणा छः गुणा पाँच के बाद पाँच के स्थान पर हमने यहाँ एक लिख दिया है क्योंकि पाँच तो हमने कॉमन ले लिया है, गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक और यहाँ पर पाँच हमने कॉमन ले लिया तो यहाँ पर हम लिख देंगे धन एक। तो इस प्रकार यहाँ जो संख्या बन रही है पूरी यह भी पाँच से विभाजित होगी, स्वयं संख्या से विभाजित होगी और एक से भी विभाजित होगी, इसलिए हम लिख देंगे इसलिए इसलिए संख्या सात गुणा छः गुणा पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक धन पाँच एक विभाज्य संख्या है क्योंकि यह स्वयं व एक के अलावा पाँच से भी भाज्य है। ठीक है, तो इस प्रकार हमने बता दिया है कि जो संख्याएं हैं यह भाज्य संख्याएं हैं, क्योंकि यह स्वयं इन संख्याओं के अलावा, जैसे प्रथम संख्या तेरह से विभाजित होगी, हमने इसमें से कॉमन लेके बता दिया है, यह तेरह से विभाजित होगी, और यह जो संख्या है दूसरी वाली संख्या पाँच से भी, इस स्वयं संख्या के अलावा पाँच से से भी विभाजित होगी, और एक से तो हर संख्या विभाजित होती ही है, इसलिए ये जो संख्याएं हैं दोनों ही भाज्य संख्याएं हैं, और यह हमने हल करके बता दिया है यहाँ व्याख्या करके। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।